अब जैसे कि मैंने पहले बताया था कि एक वेकेंसी निकल के आने वाली आप लोग के लिए यहाँ पर नुक्लियर पावर कॉर्परेशन आप इंडिया लिमिटेड इसके भी आपर मैंने पहले एक वीडियो ग्रियेट किया था लेकिन वहां उस टाइम जो है उन्होंने कमपलेट फुल नोटिफिकेशन नहीं दिया था अब जो है यहाँ पर कमपलेट फुल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है आईटिया वाले चात्रों के लिए यहाँ पर एक अच्छी वेकेंसी निकल के आ चुकी है यह बेगदम प्योर सरकारी नौक्रिय वाई साब और इसके समझने में थोड़ी दिक्कत ना हो ठीक है सबसे पहले मैं यहाँ पर आप लोगो दिखा रहेता हूँ आवेदन तीथी आवेदन तीथी के डियरम में बात करूं तो आवेदन आपके 13 दिसंबर से यहाँ पर सुरू हो करके 6 जनवरी तक आपकी किये जाएंगे यानि के 13 से स्टार्ट हो चुके हैं ठीक है 13 दिसंबर से जो फोर्म स्टार्ट हो चुके हैं 6 जनवरी तक आप इसके फोर्म प्लाई करोगे अभी मैं फुल नोटिफिकिशन के ब्यापर भी आपको समझा दूगा लेकिन मोटा मोटा समझे लो यहाँ पर इन्हों योग्यता जो मांगी है टैन्थ प्लस आईट यह मांगी है ट्रेड कौन कौन से भी दिखा दूगा यहाँ पर इन्हों ने आईउ में भी देदी है कि 18 साल आईउ होने चाहिए 24 साल तक ठीक है जिसमें यहाँ पर SC और ST वाले छात्रों को यहाँ पर 5 साल की चूट दी जाएगी ठीक है और जितन इतनी है तो देखिए यहाँ पर तीन ट्रेड है टोटल एक है इलेक्टरिशन इलेक्टरिशन के लिए टोटल आठ पोश्ट है फीटर वाले हैं फीटर वाले को लिए 16 है यहाँ पर इंस्टिमेशन जो वाले होते हैं उनके लिए 8 पोश्ट है अब देखो यहाँ पर competition दोनों थी यहाँ पर कि अलग अलग विशय में 50-50 अंक होने चाहिए अभी अंग्रेजी के मैं आपको दिखाता हूँ अंग्रेजी जहां तो कुम्मीद सबके विशय में होगा टैंट में सबके पास अंग्रेजी होता है दिखतर ठीक है सबके पास ही होगा लेकिन इसमें सिर्फ भांगा है कि 10th में आपके पास सिर्फ अंग्रेजी विशे होना चाहिए बागे कोई दिक्कत नहीं लेकिन यहाँ पर थोड़ा competition डाउन होगा इन्होंने एक चीज यहाँ पर add कर दिये है इन्होंने बोला है यहाँ पर कि 10th में आपके पास है ना आपके जो साइन्स है विज्ञान में ठीक है डियर किसमें विज्ञान में विज्ञान कितने फिप्टी परसेंट अंक होने अनिवारी हैं किसमें यहां सिर्फ दसवी में ठीक है तो यहाँ पर थोड़ा सा आप लोग यहाँ पर डाउट खा जाओगे ठीक मतलब आपका अब मैं आपको complete इसका प्रोसेस दिखा रहा हूं उन्हें और क्या condition दी गई है और और क्या इसके व्यापर आपका सेलेक्शन होगा complete जान करेब देता हूं देको इब यहाँ पर सुनो notice के साब से notice आप लोग के सामने मैं आपको बता दिया कि 13 से आपकी जो है form यहाँ पर start हो जाएंगे डियर आप 13 तारेक्सेस के form भरने start कर दोगे हो चुके है भाई साब ठीक है 10 बज़े start हो चुके है आ त्रेड आप लोग देखें यहाँ पर सिरफ आईट जात्रों के लिए पोस्ट नहीं है अलग-अलग डिपार्टमेंट से जो डिप्लोम वाले चातर वह बीसमें प्लाइ कर सकते हैं ठीक है डिप्लोम वाले चाही कर सकते हैं लेकिन अधिकतरम आइट्यावाइजर आप एक वालों के लिए 16 है ठीक है और इल्यक्टिशन के लिए आट और इंस्ट्रिमेशन वालों के लिए भी आठ वोश्ट है ठीक है यहां पर तो यह तो मैंने आपको मोठा मोठा बता दिया उसके बाद मैं नीचे की साइड आपको लेकर चलता हूँ जो समें और में चीज है आवेधन करने का link वे मैंने नीचे description box में दे दिया है directly जाओ हमारी विबसाइट और जाएक उसमें step by step लिखाए क्यासे आप अपलेदें कर सकते हो हाँ पर हमने direct link दे दिया है वीडियो बनाई जब भी मतलब इसका नोटिज जारी हो था मैंने इस पर वीडियो बनाई थी उसके बाद यहाँ पर IUC1 मैंने आपको बता दी उसके बाद हमारा जो अगला अगला टार्गेट हम करते हैं यहाँ पर जो जितनी वीकलांग वाले छाते हैं उनको क्या कहा है यहाँ पर छूड दी जाएगी इस पुर्णन दे रखा है है यहां तो यह तो बात हो गई उसके बाद यहाँ पर अगला जो पॉइंट आता है वो है आप लोगके लिए यहाँ पर जो में चीज है बस मैंने भी आपको दो चीज मैंने आपको बताई है कि सबसे पहले इन्होंने यहां पर कुछ चीजे एड की हैं बस यही पर तो किसी के 49 बनते हैं किसी के कुछ बनते हैं तो बस यह दिक्कत हो जाती है इसमें ठीक है देखो यहां पर इन्होंने बोला है कि यहां पर इंस्टिमेशन वाले जो होते हैं आपर बोल दिया है कि जिनकी एक साल की ट्रेड है तो उनको जहाँ यहां पर अगर आपने एक साल की ट्रेड है तो आपके पास एक साल का एक्स्पिरिंस भी होना चाहिए लेकिन यह लेकिन यह लेक्टिशन फेटर वालों के लिए माने ने रखता क्यूंकि आपके दो साल की ट्रेड है तो आपक के लिए नहीं है ठीक है आपको सिर्फ यह पता हुना हुए आप एक बार चेक कर लिए ना आपके दस्वी में विज्ञान और गणित में कितने आपके परसंटेज बन रहे हैं 50% बन रहे हैं फिर नहीं ठीक है यहां तक किसी कोई डाउट नहीं हो चाहिए यह तो बात होगी उसके बाद अगर हम बाद करें इसके आप selection process इसका कैसे होगा ठीक है इसका selection process की एक और चीज़ उन्हों ने add की है यहाँ पर थोड़ा सा यह चीज़े एक बार आप check कर लिजे ताकि आपको बाद में कोई दिक्कत ना हो ठीक है बाद में देखो यहाँ पर technician हाई रहा technical देख अब बाद के लिए तो इसके बाद selection process की मैं बात करूं तो इसमें पहले भी आपका परिक्षा होगी ठीक है यहाँ पर जैसा इसमें लिख रखा है लेकित परिक्षा आपकी जो होगी इसमें ठीक है अभी मैं आपको आईच वालों के लिए दिखाएता हूं यह रहा इन्हो तो यह मैंने आपको बताए इसमें परिक्षा होगी एडवांस परिक्षा होगी जो दो ही एक दिन में आपकी ली जाएगे ठीक है उसके बाद फिर आपका इंट्रुव्यू वगएरा होगा फिर उसे के भी आपर आपका स्थेलेक्षन हो जाएगा लेकिन पहला आपकी क्या ह होगी इसमें परिक्षा होगी ठीक है अपकी लिकीद परिक्षा होगी इसके बाद फिर आपका यहाँ पर दो परिक्षा होगी एक ताप colored एक होगी आपकी जो I दूसरी रिष्टेया निके दो पर होंगे औरल कहने का मतलब मेरा यह है बस ठीक है बाकिया आप लोग समझदा लोग समझ चुके होंगे ट्रेड मैंने बता दिया मैंने करते हैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया है वहाँ पर जाकर कि आप इस चीज को अपलाई कर सकते हो बाकि बस मैंने आपको जोई क्राइटेरिया बताया ना यह बस आपको ध्यान लखना है जो मैंने आपको क्राइटेरिया बता दिया है यह चीज आपको यहाँ पर थोड़ी सी ध्यान लखनी है जिसके बन रहे हैं सिर्फ वही अपलाई कर सक ठीक है बस यह में चीज होती है यह चीज आप ध्यान अखना विज्ञान और गणी ठीक है आपके 50 परसांट होने चाहिए और यह ट्रेड है इलेक्ट्रिशन फेटर और इंस्टिमेशन वाले चाहतर ठीक है ठीक ठाव पोश्ट ज्यादा ना तो कम पोश्ट है ना ज्यादा ठीक है ठीक है सही है मतलब इतना यार क्योंकि यह डिपार्टमेंट जो होता है वो इतने ही पोश्ट पर अधिक्तर वाकेंसी निकालते हैं बाकी और भी आपको इसी जो भी पावर इलेक्ट्रोनीक वाले अपको बहुत जादा लाकेंसी देखने को मिलेगी और आने वाले आपको बहुत ज़्याद देखने को भी लेगी तो तयार रहना आपने तयारी बैतर रखना बागी इसका अपलाई करने के लिए डिस्क्रिप्शन बोक्स में लिंक के देए जाओ वहां से क्लिक करो और आप अपलाई कर सकते उस फॉर्म को ठीक है छे जनवरी तक आप इसक क्लिक बिस्क्रिए TV